जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और TezEducation के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का welcome है। कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए हम यहाँ पे लेके आ गए हैं आपके MP Patwari के एग्ज़ाम के लिए, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए यहाँ पे बनने वाले हैं। तो ये आपके लिए एक टेस्ट भी होने वाला है। जितने भी क्वेश्चन हम यहाँ पे करेंगे आप सभी लास्ट तक इन क्वेश्चंस को कीजिए और एक बार आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये सीरीज़ आपको कैसी लगी। इसी सीरीज़ को आप सभी को कंटिन्यू प्रोवाइड करना चाहिए तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड कंप्लीट क्वेश्चंस में से आपने कितने क्वेश्चंस को करेक्ट किया है, यहाँ पे अगर हम देखें 25 प्लस क्वेश्चंस हम यहाँ पे करने वाले हैं और कंप्लीट आपने कितने क्वेश्चंस को करेक्ट किया है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए शुरुआत करते हैं और आज का यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। मानव शरीर में अगर हम देखें तो कुल कितनी हड्डियां होती हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी के स्क्रीन पे कि मनुष्य के जो शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है। तो हमने यहाँ पे जो क्वेश्चंस का पैटर्न लिया है, कुछ आपके इजी क्वेश्चंस रहेंगे, कुछ बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, कुछ मॉडरेट क्वेश्चन रहेंगे। इसी सीक्वेंस में हम यहाँ पे क्वेश्चन करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आपने किया कि मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो आप सभी ने आंसर क्या किया, 206। हड्डियों की संख्या अगर हम देखें कितनी होती है मनुष्य के शरीर में, तो 206 हड्डियां आपके यहाँ पे देखें तो होती हैं। The next question कर लेते हैं कि नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है। अगर आपसे पूछ लिया जाए नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी देखने को मिलती हैं। एंड दोस्तों आप सभी इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, ठीक है, अपने सभी दोस्तों के साथ आप सभी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, जिससे ये सीरीज़ आपको कंप्लीट आपके एग्जाम के पहले पहले आपको प्रोवाइड की जाए। तो देखिए नवजात शिशुओं में अगर आपसे पूछा जाए कि हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है, तो आप सभी का यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। कितनी होती है आपके देखें तो तीन सौ, तीन सौ होती है नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या। अगर यहीं पे अगर आपसे पूछा जाए कि बाल्यावस्था में, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बाल्यावस्था में आपकी हड्डियों की संख्या कितनी होती है, नवजात शिशुओं में अगर आपसे पूछा गया तो आपने किया है 300। अगर आपसे पूछ लिया जाए बाल्यावस्था में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है, तो आप क्या आंसर करेंगे, 350। कितनी होती है, 350। जैसे कि आपके देखिए मनुष्य के शरीर में कितनी होती है तो 206 होती है। अगर आपसे पूछा जाए नवजात शिशुओं में, याद कर लीजिएगा अच्छे से, नवजात शिशुओं में तो आपको याद रखना है 300। अगर आपसे पूछा जाए बाल्यावस्था में तो आपके 350, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं। ये क्वेश्चन आपके दो तरह से बन सकता है दोस्तों, आपसे भी याद रखिएगा कि मनुष्य के शरीर में अगर पूछा जाए कितने जोड़े होते हैं, अगर आपसे जोड़े पूछा जाए तो आप सभी को क्या आंसर करना है, तो नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका। और अगर हम देखें यहाँ पे कि मनुष्य के शरीर में कुल पसलियों में कितने जोड़े होते हैं, तो आप लोग याद कर लीजिएगा, अच्छे से नोट कर लीजिएगा कि यहाँ पे अगर हम देखें तो बारह, बारह आपके मनुष्य के शरीर में पसलियों के जोड़े होते हैं। अगर हम देखें तो ये आपके कुल इनकी संख्या कितनी होती है तो 24 होती है, जिसमें कि आपके बाएं साइड पे 12 और दाएं साइड पे 12। तो अगर हम जोड़े पूछा जाए तो यहाँ पे आप सभी को याद रखना है कि 12, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि कौन सी होती है? शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि अगर हम देखें कहाँ पर होती है? जांघ में होती है, जबड़े में होती है, या भुजा में होती है, या गर्दन में होती है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है आज की क्लास का कि शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि जो होती है आपके, वो आपके देखिए कहाँ पर होती है? तो ये होती है आपके जबड़े में। देखिए ये कहाँ पर होती है? जबड़े में होती है। सबसे कठोर अगर हम देखें सर्वाधिक प्रबल अस्थियों में आपके देखें तो आपके आती है जो कि जबड़े में आपके पाई जाती है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप सभी ने राइट आंसर किया है ऑप्शन बी। दोस्तों आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट किए हैं। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, और आप कमेंट करके बताइएगा कि ये कहाँ पर पाई जाती है, फिर मैं इसका आंसर करूँगा। ठीक है, तो देखिए मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो होती है आपकी कौन सी होती है और ये कहाँ पर पाई जाती है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो होती है आप सभी नोट कर लीजिएगा, इसकी सबसे छोटी जो हड्डी होती है वो होती है आपकी स्टेपिस। कौन सी होती है? स्टेपिस होती है आपके मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, तो याद कर लीजिएगा स्टेपिस होती है। कहाँ पर पाई जाती है? कहाँ पर पाई जाती है आपकी ये हड्डी? तो ये अगर हम हड्डी देखें कहाँ पर पाई जाती है तो कान पर में पाई जाती है। ठीक है, कर्ण में, कान में अगर हम देखें तो ये स्टेपिस जो आपके मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो कि आपके पाई जाती है। ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है अगर हम देखें। The next question अगर हम देखें कि मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है आपके मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी अगर हम देखें कौन सी होती है और कहाँ पर पाई जाती है? मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी अगर हम देखें कौन सी होती है और कहाँ पर पाई जाती है, तो आप सभी यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अभी हमने देखा। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो फीमर, फीमर जो आपकी हड्डी होती है मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है। ठीक है, फीमर जो होती है मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है आपके। ठीक है, तो आप सभी यहाँ पे डी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहाँ पर पाई जाती है दोस्तों आप सभी कमेंट करके बताइएगा कहाँ पर पाई जाती है मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी। Then next next question कर लेते हैं कि ह्यूमरस अस्थि जो होती है ये कहाँ पर पाई जाती है? ह्यूमरस अस्थि जो होती है ये कहाँ पर पाई जाती है आपके? ह्यूमरस अस्थि ये कहाँ पर पाई जाती है? तो ये अगर हम देखें तो ऊपरी भुजा में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है ह्यूमरस अस्थि? तो याद रखिएगा आप सभी, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। कहाँ पर पाई जाती है? तो ये आपके पाई जाती है ऊपरी भुजा में पाई जाती है आपके ह्यूमरस अस्थि। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे है कि टीबिया नामक हड्डी जो है कहाँ पर पाई जाती है? टीबिया नामक हड्डी, बहुत ही अच्छे प्रश्न है। आप सभी इन सभी क्वेश्चंस को करने के बाद स्कोर आप सभी कमेंट कीजिएगा एंड बताइएगा कि आपको क्वेश्चंस कैसे लगे। टीबिया नामक हड्डी जो है किसमें पाई जाती है? आपके खोपड़ी में, टांग में, भुजा में या मुंह में? कहाँ पर पाई जाती है टीबिया नामक हड्डी? तो ये आपके पाई जाती है, यहाँ पे देखिए तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन बी। बहुत ही अच्छा प्रश्न था, ऑप्शन बी आप सभी ने करेक्ट आंसर किया है। The next question है कि दांतों तथा हड्डी में पाया जाने वाला जो तत्व होता है कौन सा होता है? दांतों में भी पाया जाता है और याद रखिएगा आप सभी दांतों में भी पाया जाता है और अब कहाँ पे पाया जाता है? हड्डी में भी पाया जाता है आपका। तो दांतों और हड्डी में पाया जाने वाला तत्व अगर हम देखें इनमें से कौन सा है आपका, तो ये अगर हम देखें तो कैल्शियम और फास्फोरस। कैल्शियम एंड फास्फोरस अगर हम देखें तो दांतों तथा हड्डी में पाए जाने वाला तत्व है आपके। कैल्शियम एंड फास्फोरस अगर हम बात करें तो दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाला तत्व है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वृद्धावस्था में, वृद्धावस्था में क्या होता है, जो मनुष्य की जो हड्डियां होती हैं कमज़ोर हो जाती हैं। ऐसा क्यों होता है कि वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं? है आप सभी को जानकारी, बताइए कि वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां क्यों कमज़ोर हो जाती हैं। तो वृद्धावस्था में जो मनुष्य की हड्डियां होती हैं ना आपके, वो कैल्शियम की कमी के कारण, ठीक है, किसकी कमी के कारण? कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिससे कि कैल्शियम की कमी के कारण ही अगर हम देखें तो जो आपकी हड्डियां होती हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो आप सभी ने बिल्कुल राइट आंसर किया है सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि जो अस्थियाँ होती हैं, अस्थियों में कौन सा लवण जो होता है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? अस्थियों में, बोन्स में अगर हम देखें कि कौन सा लवण जो है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है अस्थियों में, तो आप सभी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है। अस्थियों में अगर हम देखें सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण है आपका कैल्शियम फॉस्फेट। कौन सा लवण पाया जाता है आपकी अस्थियों में? तो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कैल्शियम फॉस्फेट। ठीक है, याद कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप सभी के। यहाँ पे देखें तो आपका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, अस्थियों एवं पेशियों को आपस में कौन जोड़ता है? अस्थियों एवं पेशियों को आपस में कौन जोड़ता है आपके इनमें से? लिगामेंट, टेंडन, उपास्थि या एक नई छोटी पेशी। तो देखिए अस्थियों एवं पेशियों को अगर हम देखें आपस में कौन जोड़ता है, अस्थियों एवं पेशियों को अगर हम देखें आपस में कौन जोड़ता है, तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है और आप सभी ने करेक्ट आंसर भी किया है टेंडन। कौन जोड़ता है आपके? टेंडन आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या है आपका? टेंडन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या करता है दोस्तों ये? तो ये अस्थियों पेशियों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है। क्या करता है? जोड़ने का कार्य करता है। छप सकता है आपके एग्जाम में ये प्रश्न। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत जो कि दो बार विकसित होते हैं। मनुष्य के जीवन काल में अगर हम देखें कितने दांत, इनकी संख्या कितनी है जो कि दो बार विकसित होते हैं आपके, दो बार विकसित होते हैं। देखिए अगर बात करें कि मनुष्य के, अगर हम देखें कि उनमें कितने दांत, अगर दांतों की संख्या कितनी होती है अगर आपसे पूछा जाए तो जैसे कि थर्टी टू होती है। ठीक है, दांतों की संख्या। पर अगर पूछा जाए कि जीवन काल में कितने दांत जो दो बार विकसित होते हैं, तो जो आपके जो मिल्की टीथ होते हैं, एक तरह से दुधिया दांत जिन्हें कहा जाता है, इनकी जो संख्या होती है कितनी होती है? इनकी संख्या होती है दोस्तों आपके बीस। इनकी संख्या कितनी होती है? इनकी संख्या होती है बीस, जो कि आपके मनुष्य के जीवन काल में दो बार आपके विकसित होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लीजिएगा कि मानव शरीर में पाचन का जो अधिकांश भाग है किस अंग में संपन्न होता है? पाचन का अधिकांश भाग मनुष्य के शरीर में पाचन का जो अधिकांश भाग है वो कहाँ पर संपन्न होता है, ये हमारा प्रश्न है। ठीक है, तो पाचन का जो अधिकांश भाग है ना आपके कहाँ पर संपन्न होता है अगर आपसे पूछा जाए तो छोटी आंत में। कहाँ पर संपन्न होता है मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग? तो याद कर लीजिएगा, आप सभी नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके। और यहाँ पे देखिए तो पाचन का अधिकांश भाग जो है छोटी आंत में संपन्न होता है। दोस्तों अब अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, कर लीजिएगा। ठीक है, डेली इसी तरह से आपको ये सीरीज मिलने वाली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि शरीर के लिए एंजाइम, एंजाइम आवश्यक होते हैं क्यों? शरीर के लिए एंजाइम क्यों आवश्यक होते हैं? यह शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं, यह तंत्रिका क्रिया को नियंत्रित करते हैं, शरीर की रचनात्मकता रचनात्मक भाग है आपका देखें तो एंजाइम। देखिए जो शरीर के लिए एंजाइम होते हैं ना, एंजाइम जो आवश्यक होते हैं, जीव जो होते हैं रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक होते हैं, जीव रासायनिक क्रिया के उत्प्रेरक होते हैं अगर हम देखें तो। इसीलिए अगर हम देखें शरीर के लिए एंजाइम की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये जीव रासायनिक क्रियाओं के लिए, रासायनिक क्रियाओं के लिए क्या होते हैं, ये उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, उत्प्रेरक होते हैं, ठीक है। तो आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम इनमें से अगर हम देखें कि कौन सा है आपके, दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम इनमें से कौन सा है, तो आप सभी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है। दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम जो है ये है आपका रेनिन। कौन सा है आपका? रेनिन, ठीक है। दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है अगर आपसे पूछा जाए तो नोट कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका। रेनिन अगर हम देखें दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम होता है, ठीक है। रेनिन अगर हम देखें तो आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अगर आपसे पूछा जाए कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, अगर आपसे पूछा जाए लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है अगर आपसे पूछा जाए तो आप सभी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है। लार में अगर हम देखें कि टायलिन एंजाइम पाया जाता है। कौन सा एंजाइम पाया जाता है तो आप सभी नोट कर लीजिएगा कि लार में आपके कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो आप सभी याद कर लीजिएगा कि टायलिन एंजाइम जो कि आपके लार में पाया जाता है, ठीक है। बी आप सभी ने राइट आंसर किया है। तो लार जो होता है आपके, लार किसके पाचन में सहायक होता है? जो हमारे यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि लार जो होता है किसके पाचन में सहायक होता है आपके, तो आप सभी ने क्या आंसर किया है, लार किसके पाचन में सहायक होता है? ये आपके स्टार्च, स्टार्च के पाचन में अगर हम देखें तो लार आपके सहायक होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि लार किसके पाचन में सहायक होता है तो आप क्या आंसर करेंगे? आप आंसर करेंगे कि स्टार्च के पाचन में सहायक होता है। दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए, अभी हमने आपको बताया कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो आप क्या आंसर करेंगे? लार में पाया जाता है आपके टायलिन एंजाइम, ठीक है। लार में पाया जाता है कौन सा? आपके टायलिन एंजाइम, ठीक है। तो आप सभी ने यहाँ पे आंसर किया है ऑप्शन बी, आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? पित्त अगर हम देखें इनमें से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? आपके यकृत के द्वारा, अमाशय के द्वारा, अग्नाशय के द्वारा या आपके पित्त, पित्ताशय के द्वारा। तो पित्त अगर हम देखें किसके द्वारा आपके देखें कि यहाँ पे पैदा किया जाता है, तो आप सभी ने आप सभी ने राइट आंसर किया है। पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो यकृत आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यकृत आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि जो पित्त होता है ये किस किस रंग का एक द्रव्य होता है, किस रंग का होता है, तो आप सभी क्या आंसर करेंगे? ये पीले रंग का होता है। किस रंग का होता है? तो आप सभी आंसर करेंगे पीले रंग का होता है। अगर आपसे पूछ लिया गया है कि ये कैसा होता है, अम्लीय होता है या क्षारीय होता है, अगर आपसे पूछ लिया जाए पित्त कैसा होता है, अम्लीय होता है या क्षारीय होता है, तो आप क्या आंसर करेंगे? ये क्षारीय होता है। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसका पीएच मान क्या होता है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पित्त का पीएच मान क्या होता है, तो आप क्या आंसर करेंगे? 7.7। तो 7.7 है, इसीलिए अगर हम देखें तो ये क्षारीय हो जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो पीएच मान होता है, अगर अगर हम देखें कि 7 किसी का पीएच मान है तो वो एक तरह से आपके देखें तो उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है। अगर आपके 7 से कम होता है तो आपके क्या होता है, एसिड होता है। अगर 7 से ज़्यादा होता है तो आपका क्या होता है, बेस यानी कि क्षार होता है। तो इसका पीएच मान होता है 7.7, इसीलिए अगर हम देखें तो ये एक क्षारीय द्रव्य होता है। ठीक, इसमें अगर हम देखें कि इसमें सबसे ज़्यादा किसकी मात्रा होती है, सबसे ज़्यादा जल की मात्रा होती है। लगभग अगर हम देखें कितने परसेंट, तो आपके देखें तो 85% अगर हम देखें जल यहाँ पे होता है। ठीक है, तो आप सभी ने आंसर किया है यकृत, और यकृत आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पित्त जमा कहाँ पर होता है, आपके स्टोर कहाँ पे होता है पित्त, पित्त जमा कहाँ पर होता है? अगर आपसे पूछा जाए कि पित्त जमा कहाँ पर होता है आपके, तो ये अगर हम देखें तो ये पित्ताशय में कहाँ पर जमा होता है। पित्त जो है आपके कहाँ पर जमा होता है, तो ये आपके पित्ताशय में जमा होता है। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन फर्स्ट, फर्स्ट आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसे आप बोलते हैं क्या, गैल ब्लेडर। ठीक है, गैल ब्लेडर जो होता है, अगर आपसे पूछा जाए ये गैल ब्लेडर जो पित्ताशय है ये किस आकार का होता है, तो आपसे पूछा जाए किस आकार का होता है, तो आप बताएंगे क्या, नाशपाती, नाशपाती के आकार का होता है पित्ताशय। ठीक है, नाशपाती के आकार की एक थैली होती है पित्ताशय, जो कि कहाँ पर स्थित होती है अगर आपसे पूछा जाए तो आपसे पूछा जाए कहाँ पर स्थित होती है, तो यकृत के नीचे स्थित होती है। कहाँ पर स्थित होती है तो आप क्या बताएंगे, यकृत के नीचे स्थित होती है। ठीक है, पित्त नलिका जो होती है यकृत से क्या होती है, जुड़ी होती है। यकृत में जो पित्त बनता है वह पित्त नलिका के माध्यम से कहाँ पर आता है, पक्वाशय में आता है। और फिर पित्त जो है पक्वाशय में गिरना एक तरह से प्रतिवर्ती क्रिया द्वारा होता है, रिफ्लेक्स एक्शन के द्वारा होता है। तो आपसे क्वेश्चन जो पूछा गया कहाँ पर जमा होता है, तो पित्ताशय में जमा होता है। किस आकार का होता है ये, तो आपसे पूछा जाए तो नाशपाती के आकार का होता है। सिर्फ इतनी चीज़ें आप सभी को यहाँ पे याद रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं। मानव के हृदय में कितने कोष्टक होते हैं आपके, ये आपसे पूछा गया कि मानव के हृदय में कितने कोष्टक होते हैं। तो मानव हृदय में अगर हम देखें यहाँ पे कितने कोष्टक होते हैं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपके आंसर हो जाएगा चार। चार कोष्टक होते हैं, जिन्हें अगर हम देखें कि चार कोष्टक होते हैं दो पार्टों में बटे होते हैं। जो ऊपरी होता है वो आपके कहलाता है अलिंद, और जो निचला होता है वो आपके कहलाता है निलय। ठीक है, और ये अलिंद और निलय भी अगर हम देखें दो पार्टों में बटे होते हैं आपके, जिन्हें कि आप देखें तो एक हो गया आपका बायां अलिंद और एक हो गया आपका दायां अलिंद। इसी तरह से आपका बायां निलय और आपका दायां निलय। तो इस तरह से अगर हम देखें, पूछा जाए कि मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं, तो आप सभी आंसर करेंगे चार, चार कोष्टक होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रुधिर जो है आपके दबाव मापक यंत्र कौन सा है? रुधिर दबाव मापक यंत्र कौन सा है आपका? रुधिर दबाव मापक यंत्र कौन सा है आपके? तो अगर हम देखें कि जो आपके ब्लड प्रेशर एक तरह से मापक यंत्र कौन सा होता है, तो आप सभी ने आंसर क्या किया है, स्फिग्नोमैनोमीटर। स्फिग्नोमैनोमीटर जो होता है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, आप इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, आप रुधिर दबाव यानी कि ब्लड प्रेशर को माप सकते हैं। तो आप सभी ने करेक्ट आंसर क्या है, स्फिग्नोमैनोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या होता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, ऊपर नीचे होता रहता है या एक समान रहता है? तो दौड़ने पर देखिए, दौड़ लगाते समय अगर हम देखें कि मनुष्य का जो ब्लड प्रेशर होता है, जो बीपी होता है, क्या होता है, तो देखिए दौड़ लगाने पर क्या होता है, जो काइनेटिक एनर्जी होती है आपकी वो बढ़ती है। और इसीलिए अगर हम देखें तो दौड़ लगाते समय मनुष्य का ब्लड प्रेशर भी क्या होता है, ब्लड प्रेशर भी क्या होता है, तो ब्लड प्रेशर भी आपके बढ़ जाता है। तो याद रखिएगा आप सभी, ब्लड प्रेशर भी क्या होता है, दौड़ लगाते समय पे मनुष्य का जो ब्लड प्रेशर होता है वो आपके क्या होता है, बढ़ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है? मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है आपके इनमें से? प्लीहा या तिल्ली, फेफड़ा, हृदय या यकृत। तो मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है। तो क्या आंसर हो जाएगा आप सभी का? आप सभी का आंसर हो जाएगा कि प्लीहा या स्प्लीन। किसे कहा जाता है? प्लीहा या स्प्लीन, जिसे हम क्या कहते हैं, मानव शरीर का रक्त बैंक कहते हैं। ठीक है, प्लीहा या स्प्लीन, जिसे आप क्या कहते हैं, मानव शरीर का रक्त बैंक कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो ब्लड होता है ना आपके स्टोर रहता है। ठीक है, यहाँ पे ब्लड जो है स्टोर रहता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, फर्स्ट आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त का जो लाल रंग है किसके कारण होता है? रक्त का जो लाल रंग है किसके कारण होता है? प्लाज्मा के कारण, हीमोग्लोबिन के कारण, या अगर हम देखें कि आरबीसी के कारण या डब्ल्यूबीसी के कारण। देखिए रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है, तो आपसे भी याद रखिएगा। सबसे पहले अगर हम देखें कि ब्लड में कौन-कौन से मुख्य घटक होते हैं, ब्लड में अगर हम देखें कौन-कौन से मुख्य घटक होते हैं, तो ब्लड में पाया जाता है आपका प्लाज्मा, ब्लड में पाया जाता है आपका प्लाज्मा, और पाया जाता है आपके आरबीसी, और पाया जाता है आपके डब्ल्यूबीसी, और आपके पाया जाता है प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स। तो इतने मुख्य घटक होते हैं अगर हम देखें रक्त में। और रक्त का जो लाल रंग है वो किसके कारण होता है अगर आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पे हो जाएगा हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन के कारण अगर हम देखें रक्त का लाल रंग होता है। जो हीमोग्लोबिन होता है ये विशेष प्रोटीन होता है किसका, आरबीसी का। आरबीसी का विशेष प्रोटीन होता है हीमोग्लोबिन। अब अगर हम बात करें कि जो हीमोग्लोबिन में जो लाल रंग के घटक होते हैं ये आपके क्या कहलाते हैं, तो हीम कहलाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए इसमें जो जो लाल रंग के घटक होते हैं क्या कहलाते हैं, तो ये हीम कहलाते हैं। ठीक है, हीमोग्लोबिन में जो लाल रंग के घटक होते हैं क्या कहलाते हैं, तो ये हीम कहलाते हैं। अगर हम देखें कि हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, कौन सा प्रोटीन, तो ग्लोबिन और कुछ लौह आयन नामक प्रोटीन आपके पाए जाते हैं। ग्लोबिन और लौह नामक प्रोटीन जो है आपके पाए जाते हैं। तो आपसे पूछा गया कि रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है, तो आप सभी आंसर करेंगे हीमोग्लोबिन के कारण। तो आप सभी ने इतने क्वेश्चन जो यहाँ पे किए, आपने कितने करेक्ट किए, आप कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों अगर आप सभी अभी तक अगर व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड नहीं हैं तो आप इसी नंबर पे व्हाट्सएप करके मैसेज करके आप सभी व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड हो सकते हैं। और ये हमारी एप्लीकेशन है, आप एप्लीकेशन पे जाके फ्री प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसी तरह से क्वेश्चन और भी आपके हमारे द्वारा लाए जाएँ, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट वीडियो है आपके चैनल पे, ठीक है। तो आप सभी इसी तरह से वीडियो के लिए आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि मैं रिव्यू देखने के बाद आप सभी को नेक्स्ट सीरीज़ नेक्स्ट वीडियो जल्द आपको मिलेगा। तो आप सभी ग्रुप पर ऐड हो सकते हैं, आपको यहाँ पे नंबर दिया गया है और एप्लीकेशन के थ्रू आप सभी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.